Hi friends, Kansai Nerolac यानी वो कंपनी जो कि एशियन पेंट्स की तरह से सेम इंडस्ट्री में है और एक स्ट्रॉन्ग मोट रखती है, यानी एक मजबूत कॉम्पिटिटिव स्ट्रेंथ रखती है, उसके लेटेस्ट रिजल्ट्स आ गए हैं और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्या वो रिजल्ट्स अच्छे हैं और क्या कंसाई नेरोलैक आने वाले समय में आपको एक मल्टीबैगर रिटर्न देने की योग्यता रखता है। All these questions will be answered within a single video, so please watch the video completely to understand all the aspects of Kansai Nerolac's results. So शुरू करते हैं दोस्तों आज का Sagarnomics about Kansai Nerolac Paints. So आपने वो तो सुना ही होगा, नेरोलैक नेरोलैक नेरोलैक। तो शुरू करते हैं कंसाई नेरोलैक को। हाँ, लेकिन आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर दीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए अभी से, क्योंकि बाद में आपका भूलना निश्चित रूप से तय है। सो अभी लाइक करिए और आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हम लोग कंसाई नेरोलैक के बारे में। सो दोस्तों ये टेक्निकल चार्ट है, लेकिन ये बाद में डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम इसके रिजल्ट्स को क्विकली डिस्कस करते हैं। कंसाई नेरोलैक के रिजल्ट्स आपके स्क्रीन के ऊपर हैं और आप यहां पर क्या नोट कर सकते हैं। पहली चीज वो ये है कि देखिए यहां ना इसमें इंक्रीज क्या हुआ है दोस्तों, ये इंक्रीज हुआ है कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर, यानी कि पिछले दिसंबर में जो तिमाही थी, यानी अक्टूबर नवंबर दिसंबर पिछले साल के, उसके मुकाबले में कंपनी में अभी जो लेटेस्ट क्वार्टर है उसमें सेल्स थोड़ी सी क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे तो डाउन है, ठीक है। लेकिन अब आप पूछोगे कि ये डाउन है लेकिन यहाँ टू परसेंट ऊपर क्यों शो कर रखा है? क्यों? क्योंकि दोस्तों ये वाई ओ वाई यानी ईयर ऑन ईयर रिजल्ट है। तो सेल्स जो है वो लेटेस्ट क्वार्टर में इसलिए भी डाउन है ना क्योंकि जनवरी फरवरी मार्च में कलर नहीं करवाते लोग, पेंट नहीं करवाते। पेंट कब करवाते हैं? दीपावली से पहले या दीपावली दशहरे के आसपास में, और वो क्वार्टर होता है दिसंबर का, इसलिए हायर बेस था उस टाइम पर, उस टाइम ज्यादा माल बिक गया था, तो इस मामले में इस बार माल कम बिका और इसलिए आपको लगता है कि नेगेटिव है, बट ये नेगेटिव नहीं है, ये सीजनल है। और जब भी सीजनैलिटी को आप मतलब सीजनैलिटी को आप हटाना चाहते हैं तो हमेशा देखिए ईयर ऑन ईयर ग्रोथ, यानी मार्च 2023 से मार्च 2024 तक, और तब आपको पिक्चर ज्यादा अच्छी समझ में आएगी। तो 1734 करोड़ से और 1769 करोड़, दैट सिंपली मींस 2% बढ़ी है सेल्स। सेल्स कितनी बढ़ी? 2%। एबिट जो कि एक तरह से ऑपरेटिंग प्रॉफिट मान लीजिए आप सीधे भाषा में उसको, वो कितना बढ़ा है? 6%। यहां तक कुछ मजा आया क्या आपको? मजा आया क्या कि क्या बढ़ा है, क्या ग्रोथ है? तो आंसर है बिल्कुल भी नहीं। अगर आपको मजा आया तो आप बहुत पॉजिटिव इंसान है और हमेशा हंसते रहते हैं। लेकिन एक्चुअली इन दोनों पॉइंट्स में ऐसे कोई मजेदारी वाली बात नहीं है, लेकिन आगे वाले पॉइंट में मजेदारी वाली बात है। कहां पर? यहां पर कि देखिए नेट प्रॉफिट इसका बढ़ा 22% से, यानी कि प्रॉफिट इसका एनुअल रेट पे 22% यानी लगभग वन फोर्थ बढ़ गया है इसका almost. That's a good thing. 96 crore से और कितना हो गया जी 114 crore rupees, which is significant. और उससे भी ज्यादा अच्छी बात है कि अर्निंग पर शेयर 24% से बढ़ी है। अब आप पूछोगे कि साहब नेट प्रॉफिट जो है वो बढ़ा है 22, तो अर्निंग पर शेयर 24 कैसे हो सकती है? क्योंकि होता क्या है, ईपीएस वैसे ही तो निकलता है, net profit divided by number of shares, तो एक शेयर पे भी 22% बढ़ना चाहिए। तो दोस्तों इसका आंसर है कि कंपनी जरूरी नहीं है कि ऑपरेटिंग प्रॉफिट को ही इंक्लूड कर रही हो, इसके अलावा भी बहुत सारी चीजें होती है, कंपनी ने कहीं इन्वेस्ट कर रखा हो, कोई इसकी अदर इनकम हो, इन सबको जोड़ जाड़ करके थोड़ा बहुत वेरिएशन अकाउंटिंग की वजह से भी आ जाता है, बट दोनों ही नंबर अच्छे हैं। अब इसकी डिटेल्स पे चलते हैं, ठीक है। सो डिटेल्स में देखेंगे तो दोस्तों यहाँ ना आपको इसके बारे में सुन पढ़ने में बड़ा मजा आएगा, और हमेशा ना कंपनी का अबाउट अस सेक्शन जरूर पढ़िए। क्या है जी ये 1920 में स्टार्ट हुई थी, आजादी से 27 इयर्स पहले, और ये थी Gagban paints and varnish in Mumbai. Kansai Nerolac Paints is principally engaged in manufacturing of paints and is a market leader in industrial coatings. अब मार्केट लीडर कैसे हो सकता है, वो तो एशियन पेंट्स है, लेकिन ये क्या करें, इंडस्ट्रियल कोटिंग्स, ठीक है। तो जो पर्सनल घरों में जो पेंट होता है उसमें तो आज भी एशियन पेंट्स ही नंबर वन पे है, पर इंडस्ट्री की जो कोटिंग्स, वहां का जो पेंट होता है उसमें Nerolac is a market leader. अब इसकी बाकी चीजों पे नजर डालें तो आप ये देखिए, पहली बात तो ये कि क्या क्या काम करते हैं, ये डेकोरेटिव पेंट बनाते हैं जो घरों में लगते हैं ना अपना, जब घर की रौनक बढ़ानी हो, दीवारों को जब सजाना हो, नेरोलैक नेरोलैक नेरोलैक, सुना है ना ये, तो वही नेरोलैक है ये। दूसरा है इंडस्ट्री, तो इंडस्ट्री में जैसे आपके जो कार्स वगैरह का पेंट होता है ना, कार्स का पेंट हो गया, फ्रिज का जो पेंट हो गया, ये सारी जो चीजें हैं, बड़ी बड़ी मशीन पेंटेड आती है, तो वो सारी की सारी भी नेरोलैक हैंडल करता है। तीसरा आता है इसमें वुड फिनिशेज में, अदर्स, अदर्स में क्या आ गया, वुड फिनिश, तो वुड की पॉलिश आती है ना, फर्नीचर के ऊपर ऐसे चमका करके एकदम पॉलिश करते हैं, तो ऐसा फर्नीचर गजब का दिखता है। So that all comes under this others part, ठीक है। अब देखिए इसके अंदर हम ये कह रहे हैं कि this is the third largest player in the domestic decorative print segment. इसका मतलब 70 टू 75% जो है वो इसके ऑपरेशन जो है ना 30,000 डीलर्स के थ्रू मैच हो रहे हैं। अब आप पूछोगे कि तो थर्ड लार्जेस्ट प्लेयर है, तो फर्स्ट लार्जेस्ट कौन है भाई, ये भी बताना पड़ेगा, सब जानते हैं उसको, एशियन पेंट्स। वो वो कंपनी है जिसके अंदर स्ट्रॉन्ग MOAT मोट है, और वो बाकी कंपनीज के बीच में गोट है, यानी GOAT, ठीक है। चलिए अब हम देखते हैं इसमें मैन्युफैक्चरिंग इसकी अलग अलग जगह होती है, जयपुर में, जैनपुर में होती है, बावल में होती है, गुजरात में है, काफी जगह है। अब मेन चीज इसकी क्या है, हमें देखना है कि भाई इसके अंदर सबसे अच्छी बात क्या है, वो ये है ये आर एंड डी पर एक्सपेंसेस करते हैं। और दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्योंकि जो कंपनी अपने आर एंड डी यानी रिसर्च एंड डेवलपमेंट पर जितना फोकस करती है ना, वो कंपनी उतनी ही ज्यादा ग्रो कर पाती है। अब देखिए एशियन पेंट के मामले में ये बात बिल्कुल सही है, क्योंकि एशियन पेंट का आपने देखा क्या बनाता है, it's a paint, paint is a commodity, they are selling is commodity. वो आलू प्याज बेच रहे हैं एक तरह से, ठीक है, लेकिन उसमें उन्होंने कितनी आर एंड डी की, आप ये देखिए हर बार हर सीजन में आपको पेंट्स के अलग अलग वेरिएंट्स के एड नजर आएंगे। कभी साधारण पेंट, कभी आएगा भारत तो बढ़ता हुआ देश है उसमें तो धूल उड़ती रहती है, तो धूल से बचाने के लिए कोई दूसरा पेंट, फिर तीसरा कि बारिश हो रही है तो उससे बचाने के लिए वाटर प्रूफ वाला, प्रूफिंग वाला पेंट, कोई ऐसा पेंट आ गया जिसके ऊपर जो सनलाइट है उसको उसका ज्यादा असर नहीं पड़ता। तो हर बार ये उसी प्रोडक्ट को नए रूप में इंप्रूव करके प्रेजेंट करते हैं, and that is the power of R and D. और कंसाई नेरोलक जो है वो भी थर्टी करोड़ रुपीस कहां खर्च कर रहा है, आर एंड डी पर, एंड इसलिए इसकी ग्रोथ आने वाले समय में आपको देखने को मिल सकती है। नेक्स्ट बात करते हैं, हाँ, इसकी प्रेजेंस देखें तो आप तीस हजार इसके आ, करीब करीब हैप्पी कस्टमर्स हैं, ये डीलर्स हैं एक्चुअली, ये गलत प्रिंट हो गया इनसे, और 500 प्लस सप्लाई मटेरियल सप्लायर्स हैं। तो ये सारा इनका ओवरऑल बिजनेस देख सकते हो आप। अब जरा नजर डालते हैं कंपनी की साइज। अब कहां देखिए आप मार्केट लीडर एशियन पेंट और कहां छोटी सी कंपनी। अब देखोगे आप, आपकी स्क्रीन पर आप देखिए नजर आएगा एशियन पेंट्स कितनी बड़ी है, यह है दो लाख बयासी हजार करोड़ रुपए की, two lakh eighty two thousand crore rupees की कंपनी एशियन पेंट्स। नेक्स्ट, इससे नेक्स्ट पेंट कौन सा है, वो है बर्जर पेंट, और वो कितना है, सिर्फ सिक्सटी थाउजेंड। और सिक्सटी थाउजेंड के बाद में नेक्स्ट आता है कंसाई नेरोलक, जो कंपनी हम बात कर रहे हैं वो है सिर्फ ट्वेंटी थ्री, यानी इससे वन थर्ड। आप सोचिए कि अगर आप एशियन पेंट को खड़ा कर दें कंसाई नेरोलक के बराबर में, तो आपको ऐसा लगेगा कि जैसे बृहस्पति ग्रह के पास, पास में आपने शुक्र ग्रह को खड़ा कर, खड़ा कर दिया हो, ठीक है, आप समझ रहे हैं, वीनस के पास जुपिटर हो, यानी बहुत छोटा सा। सो पर छोटी चीज चमकती ज्यादा है, वीनस भी ज्यादा चमकता है, ठीक है। चलिए, तो ये ओवरऑल जो है कंपनी की इंडस्ट्री है जिसमें ये थर्ड नंबर पर है, राइट। नेक्स्ट बात करते हैं इसके ओवरऑल जो अभी लेटेस्ट रिजल्ट तो हमने देख ही लिए हैं, एनुअल रिजल्ट्स भी हम एक बार जल्दी से डिस्कस कर लेते हैं and then we will go to the next section that is technical analysis, ठीक है। सो, यहाँ अभी देख सकते हैं सेल्स बढ़ी है इसकी और प्रॉफिट जो है वो इंप्रूव हुआ है। देखिए यहाँ ना ये प्रॉफिट मार्जिन इंप्रूव हुआ है जो हमने वहां देखा भी था, और साथ में नेट प्रॉफिट जो है वो भी इंप्रूव हुआ है और वो अच्छा खासा हुआ है, ठीक है। और ईपीएस जो है वो बढ़ा है, फाइव रुपीज की जगह पर हो गया फोर्टीन रुपीज। ये बात कर रहे हैं एनुअल पर, ठीक है। सो ओवरऑल जो है ये आपको ग्रोथ नजर आ रही है।
अब बात करते हैं दोस्तों शेयर होल्डिंग की, कौन खरीद रहा है इसे जरा देखे तो सही। तो 75% तो भाई साहब कौन लेके बैठे हैं, कंपनी के मालिकान, ओनर्स ने छोड़ा ही नहीं, 75% से बेच ही नहीं रहे वो, पता नहीं बचपन से, मतलब 2021 से लेके अभी तक सेम ही शेयर होल्डिंग है, एक शेयर बेचना नहीं चाहते ओनर्स, क्योंकि उनको उनकी कंपनी पर भरोसा है। डीआईआईज एफआईआईज का देखें तो एफआईआईज ने थोड़ी सी अपनी होल्डिंग बढ़ाई है और डीआईआईज ने हल्की सी कम की है, बट अगेन चार पांच परसेंट के आसपास में हमेशा एफआईआईज ने रखा है और डोमेस्टिक ने ग्यारह बारह परसेंट के आसपास रखा है, बाकी आठ नौ परसेंट हमारे जैसे आपके जैसे इन्वेस्टर्स के पास में पड़ा हुआ है। बट पॉइंट ये है कि इतने वर्षों के बावजूद भी डोमेस्टिक हो चाहे एफआईआई हो, इन्होंने इसमें से अपना पैसा निकाला नहीं है, मेजर विड्रॉल नहीं किया है। और वो तभी हो सकता है जबकि कंपनी के बिजनेस मॉडल पे लॉन्ग टर्म के हिसाब से इनको ट्रस्ट हो। ठीक है, सो अब आप समझ गए होंगे कि कंपनी कैसा परफॉर्म कर सकती है। अब बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट चीज पर, और वो है बहुत इंपॉर्टेंट, that is this, क्या है आपका टेक्निकल एनालिसिस। और यहाँ एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको बताने वाला हूँ, लेकिन हाँ आपको एक छोटी सी चीज और बता दूं आगे बढ़ने से पहले कि दोस्तों आपके भी मन में कई क्वेश्चंस होते होंगे ना कि स्टॉक को एनालाइज कैसे करें, कौन सा रेशियो देखना होता है, किस चीज का क्या फर्क पड़ता है, और आपको सही चीज कोई नहीं बताता, सब छोटे छोटे पार्ट्स में बताते रहते हैं। किसी ने कुछ बता दिया, किसी यूट्यूबर ने कुछ बता दिया, किसी और ने कुछ बता दिया। तो आपकी इन सारी समस्याओं का समाधान करने के लिए मैंने आपके लिए एक थर्टी मिनट्स का एक स्मॉल क्रैश कोर्स डिजाइन किया है, जो आपको मैं दे रहा हूं एक लाख रुपए एक दिन के हिसाब से। <laughs> चौंक गए? अरे दोस्तों इतना प्यार करते हो तो ऐसे थोड़ी ना है, आपको ये दे रहा हूं मैं एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाकर के क्लिक करके और उस एक थर्टी मिनट्स का वीडियो कोर्स है उसको जाके देखिएगा, आपको स्टॉक्स को कैसे रिसर्च करना है वो काफी हद तक समझ में आ जाएगा। और बाकी और आने वाले दिनों में हम और चीजें वहां ऐड करते रहेंगे तो वो फ्री में आपको मिलती रहेगी। ठीक है, तो उसको जरूर ज्वाइन करिए। यहां आपको टुकड़ों में जानकारी मिलेगी, वहां आपको एक कंप्लीट अंडरस्टैंडिंग मिल जाएगी, राइट। चलिए तो अभी हम आगे बढ़ते हैं और वो लिंक जरूर ट्राई करिएगा अगर आप चाहते हो कि सारी चीजें आपको एक जगह पे मिल जाए तो। आप ही की हेल्प के लिए मैंने बनाया है क्योंकि बहुत से क्वेश्चंस पूछते रहते हैं लोग, तो आपको सबको डाउट ना हो। चलो अब मतलब कोई डाउट या और प्रॉब्लम हो तो वो क्लियर हो जाए। ठीक है, अब चलो आगे बात करते हैं हम लोग टेक्निकल्स की, और ये इंटरेस्टिंग चीज है और वो बहुत इंपॉर्टेंट क्या है दोस्तों, कैंसाई नेरोलैक में ना एक बहुत अच्छी चीज हुई है। क्या चीज अच्छी हुई है कि यहाँ ना आप ये देखिए कि ये मूविंग एवरेजेस ने क्रॉस ओवर दिया है। भाई आप कुछ भी कहो लेकिन मेरे को ना मूविंग एवरेजेस पे बहुत भरोसा है, क्योंकि ये बनते जिस हिसाब से फॉर्मूला जो होता है ना इनका, कभी बताऊंगा आपको, ये बहुत ट्रस्टेबल इंडिकेटर मानता हूं मैं इसको। तो यहाँ इनका क्रॉस ओवर हुआ है और साथ में बुलिश मूवमेंट है।
एमएसीडी आरएसआई इंडिकेटर भी बुलिश है, वॉल्यूम भी पॉजिटिव साइड में चल रहा है। तो दोस्तों यहाँ कुछ एक अच्छे संकेत आने के आपको कहीं ना कहीं अंदाजा लग रहा है इसका। तो अप ट्रेंड की शुरुआत आपको इसमें देखने को मिल सकती है, ये मेरा कहना है। अगर ऐसा होता है तो कई मित्र कहेंगे सर आप तो टारगेट बता दो। अब यार एक बात बताओ, टारगेट कैसे बता दूं आपको? एक महीना रखना है स्टॉक, एक साल रखना है, दस साल रखना है, कैसे टारगेट बताऊं आप ही बताओ मुझे। अब वो बताने वाले जो बताते होंगे वो तो उनको तो दिव्य दृष्टि मिली हुई है, वो तो भगवान श्री कृष्ण की तरह से अंतर्यामी है, तो वो बता सकते हैं। मैं तो इंसान हूं, एक रिसर्चर हूं, तो मैं तो आपको ये बताऊंगा कि भाई यहाँ ना एक ट्रेंड की ट्रेंड की शुरुआत हो रही है और नेक्स्ट जो आपको सपोर्ट रेजिस्टेंस मिलेगा ना वो मिलेगा लगभग लगभग 320 के आसपास में, और नीचे अगर आप जाओगे तो 260 ये आपको मेजर इसका सपोर्ट मिलेगा। तो इसके हिसाब से प्राइस आपको मीडियम मीडियम टर्म में अचीव होने के चांसेस दिखते हैं। ठीक है, तो दोस्तों ये एक शॉर्ट एंड स्वीट एनालिसिस था कंसाई नेरोलैक का। चलिए बात करते हैं हम लोग अगले वीडियो में एक और इंटरेस्टिंग स्टॉक एनालिसिस की। तब तक अपना ध्यान रखिए और दोस्तों सुनी सुनाई बातों पे और देखी दिखाई बातों पर दोनों पर भरोसा मत करिए। किस पर भरोसा करिए? अपने दिमाग पे। यही है स्टॉक मार्केट रहस्य आज का। चलिए दोस्तों अगले वीडियो में जल्दी मिलता हूं। वीडियो लाइक कर दिया, शेयर कर दिया, नहीं किया तो अभी कर दो, और साथ में चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर दिया। Very good, thank you, wonderful. I will see you in the next video. जय हिंद।